Hello friends, welcome to my channel. इसमें हम लोग देखने वाले हैं भौगोलिक खोज, जो class 9 का Chapter 1 है। यह बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है, विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में इससे प्रश्न आते रहते हैं और ये नाइन्थ के लिए, अन्य टीचिंग एग्जाम के लिए तो ये फ़ायदेमंद है ही। तो आइए शुरू करते हैं हम लोग इसके पहले प्रश्न को देखेंगे। यहाँ पे पहला प्रश्न होता है, भौगोलिक खोज का क्या अर्थ होता है? तो भौगोलिक खोज का अर्थ जो होता है नई भूमि का खोज, नई भूमि, नई ज़मीन, ज़मीन के उस टुकड़े को खोजना जो दुनिया से अनभिज्ञ है, जिसके बारे में अभी तक जानकारी नहीं है, उसको हम लोग क्या कहते हैं? भौगोलिक खोज। तो भौगोलिक खोज का क्या अर्थ हुआ? नई भूमि की खोज करना या नई भूमि की खोज। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, भौगोलिक खोज की शुरुआत किन देशों ने किया? तो यहाँ ध्यान दीजिए, भौगोलिक खोज की शुरुआत जो है स्पेन और पुर्तगाल ने शुरू किया था, जिसको देखा देखी आगे चल के अन्य देश भी इस कार्य में लग गए। अगला क्वेश्चन है कि किस महासागर को अंध महासागर भी कहा जाता है? तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, अटलांटिक महासागर को अंध महासागर की उपमा दी जाती है। अगला क्वेश्चन है कि जेरूसलम किस देश में पड़ता है? तो जेरूसलम जो है इजराइल, वर्तमान इजराइल में पड़ता है, जिसको अब यहाँ जहाँ पे अभी लड़ाई चल रही है। तो इजराइल जो होता है, इजराइल यहूदियों का देश इसको बोला जाता है। तो ये जेरूसलम जो है एक धार्मिक पवित्र स्थल है जो कई धर्मों की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। इजराइल, इजराइल का जो स्थल कौन है? जेरूसलम। तो क्वेश्चन पूछेगा जेरूसलम किस देश में पड़ता है? तो वर्तमान इजराइल में। आगे देखेंगे हम लोग, यहूदियों का देश किसे कहा जाता है? तो यहूदियों का देश जो है इजराइल को बोला जाता है। इजराइल में जो है यहूदी धर्म को मानने वाले लोग रहते हैं। कुस्तुनतुनिया का पतन कब हो गया? देखिएगा, कुस्तुनतुनिया का पतन जो है 1453 में हो गया था। कुस्तुनतुनिया का वर्तमान नाम जो है इस्तांबुल है, जो तुर्की देश में पड़ता है। इसकी सीमा जो है यूरोप में भी पड़ता है और कुछ इसका भाग जो है एशिया में ही पड़ जाता है। तो कुस्तुनतुनिया जो है एक पहले जो है दूसरे देश में रोमन साम्राज्य का हिस्सा हुआ करता था, जिसको तुर्की के उस्मानिया साम्राज्य ने जीतकर उसमें मिला लिया था। यह वर्तमान समय में तुर्की देश में पड़ता है, जिसका नाम जो है क्या है? इस्तांबुल है। याद रखेंगे, फिल्म भी आया था मिशन इस्तांबुल, यदि आप लोग देखे होंगे तो याद भी आ रहा होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, कुस्तुनतुनिया पर किस देश ने कब्जा कर लिया? तो कुस्तुनतुनिया पर तुर्की ने कब्जा कर लिया, तुर्की देश, तुर्की का इस उस्मानिया साम्राज्य, उस्मानिया सल्तनत जो भी कहिए। कुस्तुनतुनिया को जो इंग्लिश में कॉन्स्टेंटिनोपल भी बोलते हैं, इंग्लिश में क्या बोलते थे अंग्रेज लोग उस समय, जो इंग्लिश को जानकार इस, इस्लामी ईसाई धर्म को मानने वाले थे, वे लोग जो है कुस्तुनतुनिया को कॉन्स्टेंटिनोपल बोलते थे, जबकि अरब वाले ने इसको कुस्तुनतुनिया बोला। अभी प्रेजेंट में इसका नाम जो है इस्तांबुल रख दिया गया है।
अगला है 8 नंबर प्रश्न, जानते हैं 15वीं शताब्दी में यूरोप और एशिया के मध्य व्यापार किस मार्ग से होता था? तो वह जो रास्ता था यही था, कुस्तुनतुनिया का रास्ता ही था, जिसको अरबों ने ब्लॉक कर दिया, तुर्की वालों ने क्या किया, रोक दिया, जिसके वजह से यूरोप वासियों को एशिया से जो है मसाला का व्यापार करने में काफ़ी दिक्कत हुआ और इसी मजबूरी के वजह से उन्होंने नए रास्ते ढूंढने शुरू किए और इस दौरान उन्होंने समुद्री मार्ग से भारत का खोज किया। यही कमी था, अगर ये रास्ता ब्लॉक नहीं होता तो समुद्री मार्ग से कभी भी वो लोग जो है रास्ता ढूंढने के प्लान में नहीं रहते और भारत जो है समुद्री मार्ग से नहीं आते। अगला आता है कि कुस्तुनतुनिया का वर्तमान नाम क्या है? तो इसका वर्तमान नाम क्या है? इस्तांबुल है, जो हमने अभी आपको बताया। पूरे डिटेल के साथ आप सुनते रहें, संपूर्ण जानकारी आपको मिलेगी। अब तक जो है इतना जानकारी आपको शायद ही कहीं देखने को मिला हो, इसलिए आप अच्छे से देखिए। यहाँ आ गया यूरोप वासियों ने कंपास का ज्ञान किससे सीखा? तो यूरोप वासियों ने कंपास का ज्ञान जो है किससे सीखा? अरबों से। यह जो है दिशा सूचक यंत्र था जो समुद्र में दिशा का ज्ञान दिया करती थी। इसके पहले जो है कंपास के बिना लोग भटक जाते थे समुद्र में, यात्राएं यात्राएं करने से डरते थे, मर जाते थे, पागल हो जाते थे, जिसकी वजह से लोग जो है जाने से कतराते थे समुद्र में। लेकिन कंपास का ज्ञान हो गया तो लोगों के पास एक ज्ञान हुआ दिशा का, किस दिशा में हम जा रहे हैं, मैप का खोज हो गया, एस्ट्रोलोब का खोज हो गया, तब जो है जाना आसान हो गया। अगला आता है कि प्राचीन रोमन साम्राज्य कितने भागों में बटा हुआ था? तो देखिएगा यह जो है दो भागों में बटा हुआ था, एक था पूर्वी रोमन साम्राज्य और दूसरा था पश्चिमी रोमन साम्राज्य। देखेंगे इसी वजह से तो है पूरा आपका जो है भारत में आने का जो पुर्तगाली लोग प्लान किए हैं, इसीलिए हम ये जो है जितना भी इसमें पढ़ाएंगे सिर्फ और सिर्फ इस चैप्टर से रिलेटेड बात ही बताएंगे, कोई भी एक भी क्वेश्चन इधर उधर के नहीं है। तो आपको जो है यहाँ किताब में थोड़ा कम जानकारी दिया गया है, लेकिन हमने आपको जो है एक्स्ट्रा नॉलेज देने का भरपूर कोशिश किए हैं। तो याद रखिएगा प्राचीन रोमन साम्राज्य कितने भागों में बटा हुआ था? दो भागों में बटा हुआ था, एक था पूर्वी रोमन साम्राज्य, दूसरा था पश्चिमी रोमन साम्राज्य। पूर्वी रोमन साम्राज्य को जो है बैजंतिया साम्राज्य बुलाया था। क्या बुलाया जाता था? बैजंतिया साम्राज्य बुलाया था, जिसकी राजधानी कुस्तुनतुनिया थी, जिसको उस्मानिया साम्राज्य ने कब्जा कर लिया और तुर्की में मिला दिया। आगे आ जाता है कि पूर्वी रोमन साम्राज्य को क्या कहा जाता था? तो पूर्वी रोमन साम्राज्य को बैजंतिया साम्राज्य कहा जाता था, बैजंतिया साम्राज्य। इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा, यदि आप लोग कांटेक्ट करते हैं तो आपको जो है टेलीग्राम या फिर व्हाट्सएप पर हम जो है इसका फुल पीडीएफ पूरे आंसर के साथ भेज देंगे। जैसे आप पढ़ रहे हैं ये सब चल जाएगा, इसलिए आप लोग कांटेक्ट करेंगे तो पीडीएफ चल जाएगा। अगला आता है एकदम फ्री पीडीएफ मिलेगा। बैजंतिया साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? तो इसकी राजधानी जो है कुस्तुनतुनिया थी। कहाँ थी? कुस्तुनतुनिया, जिसे इंग्लिश में कॉन्स्टेंटिनोपल बोला जाता था। अगला आता है कुस्तुनतुनिया पर किस साम्राज्य ने कब्जा कर लिया? तो कुस्तुनतुनिया पर तुर्की का उस्मानिया साम्राज्य ने कब्जा कर लिया? तुर्की का उस्मानिया साम्राज्य ने कब्जा कर लिया। आगे जानते हैं अक्षांश जानने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? तो अक्षांश जानने वाले उपकरण को एस्ट्रोलॉब कहते हैं। क्या कहते हैं? एस्ट्रोलॉब। एस्ट्रोलॉब, यह ध्यान रखेंगे। कैरावल क्या था? तो कैरावल एक जो हल्के एवं तेज चाल से चलने वाला जो है जहाज था, जिसे पुर्तगालियों ने बनाया था। यह एक नई किस्म का जो है हल्का और तेज चाल से चलने वाला जहाज था, जिसका नाम क्या था? कैरावल। कैरावल। और कैरावल को किसने बनाया था? पुर्तगालियों ने इसे बनाया था। अगला आता है कि दूर की वस्तु को देखने के लिए किस यंत्र का, किस मशीन का उपयोग किया जाता है? तो वह जो है दूरबीन। दूर की वस्तुओं को पास में दिखाई देने के लिए दूरबीन का इस्तेमाल किया जाता है। दूरबीन का जो है खोज कौन किए थे? दूरबीन का खोज जो है हैंस लिपर्सी पहली बार किए थे। यह एक चश्मा व्यापारी थे जिन्होंने इसका कुछ खास वैज्ञानिक खोज तो नहीं किया, लेकिन खोज इन्होंने पहली बार यही किए थे, हैंस, हैंस लिपर्सी। हैंस लिपर्सी दूरबीन का सबसे पहले खोज किसने किए थे? हैंस लिपर्सी। लेकिन इसको जो है एक पहचान के तौर पर जो है खोज बाद आगे चल के गैलीलियो गैलीली किए थे, जिसको काफ़ी नाम भी मिला, काफ़ी पहचान मिला। तो दूरबीन का उपयोग पहली बार किसके द्वारा किया गया उपयोग के तौर पर? तो ये जो थे गैलीलियो गैलीली थे। कौन थे? गैलीलियो गैलीली। गैलीलियो गैलीली ने पहली बार दूरबीन का उपयोग किया। अगला आता है कि दक्षिण अफ्रीका के दक्षिणतम बिंदु को क्या कहते हैं? तो इसको बोलते हैं उत्तम आशा अंतरीप। उत्तम आशा अंतरीप इंग्लिश में कहते हैं Cape of Good Hope. Cape of Good Hope यानी उम्मीद का एक जो है हमको क्या मिल गया, एक द्वीप मिल गया, यहीं से भारत के खोज मिलेगा। ये जो है दक्षिण अफ्रीका जो है, यहाँ आगे हम बताते हैं, यहाँ ध्यान दीजिएगा। हाँ, उत्तम आशा अंतरीप के खोज कौन किए थे? बार्थोलोमियो डियाज, जो पुर्तगाल के ही यात्री कहिए, नाविक कहिए या फिर व्यापारी कहिए, जो कहना है कहिए, इसलिए हमने सब स्लैश करके लगा रखा है। तो बार्थोलोमियो डियाज जो है पुर्तगाल के ही यात्री थे, नाविक थे, जिन्होंने भारत मिशन पर ही निकला था और ये दक्षिण अफ्रीका के उत्तम आशा अंतरीप पर पहुंचकर वहीं से इन्होंने अपना हिम्मत खो दिया और वहां से रिटर्न हो गए। लेकिन ये एक उम्मीद का किरण वहाँ पे जगा के गए कि यहीं से आपको भारत आने के लिए, भारत जाने के लिए यहाँ पे जो आएगा इसके आगे ही भारत है, इसीलिए इसमें जो है उम्मीद है, इसमें एक, एक उम्मीद जो होप है, होप मतलब क्या होता है? उम्मीद, आशा करना, तो इसीलिए इसका नाम रख दिए हुए उत्तम आशा अंतरीप। तो बार्थोलोमियो डियाज ने उत्तम आशा अंतरीप के खोज किए थे। बार्थोलोमियो डियाज ने उत्तम आशा अंतरीप की खोज कब किए थे? चौदह सौ अंठानवे में। कब किए थे? चौदह सौ अंठानवे में इसका खोज किए थे। आगे जानते हैं हम लोग अगला आता है क्रिस्टोफर कोलंबस किस देश की खोज पर निकले थे? तो ये जो थे, क्वेश्चन ऐसे है, क्रिस्टोफर कोलंबस ने किस देश की ओर से, किस देश की ओर से खोज पर निकले थे? तो स्पेन की ओर से, मिशन स्पेन, स्पेन की ओर से निकले थे। किस मिशन पर? भारत की खोज पर, जिस जिनको जो है खर्चा दिया गया था इधर वहाँ कहाँ के राजा के द्वारा? स्पेन के द्वारा। स्पेन ने जो है कोलंबस को बोला कि आप जो है भारत खोज पर निकलिए, जो भी खर्चे होंगे हम आपको फुलफिल करेंगे। तो क्रिस्टोफर कोलंबस ने किस देश की ओर से, ध्यान दीजिएगा, भौगोलिक खोज पर निकले तो स्पेन की ओर से, आ किस देश की खोज पर, किस देश की खोज पर, तो भारत की खोज पर निकले थे, ध्यान रखना है। तो कोलंबस जो है भारत की खोज पर स्पेन की तरफ से निकलते हैं और जब बढ़ते हैं तो उनको जो है रास्ते जो है भटक जाते हैं हवाओं की वजह से और कंफ्यूज कर जाते हैं। तो वेस्ट उनको जो है वहीं पे उनको मिलता है, जो एक छोटा है द्वीप टाइप से मिलता है, उनको लगता है कि ये भारत का ही हिस्सा है, जिसका वो नाम रखते हैं वेस्ट इंडीज। तो कोलंबस ने जो है वेस्ट इंडीज का भी खोज कर दिया था। तो वेस्ट इंडीज का खोज कौन किए हैं? कोलंबस। कोलंबस को ही पूरा नाम क्रिस्टोफर कोलंबस है, आप कंफ्यूज नहीं होंगे। तो क्वेश्चन पूछेगा वेस्ट इंडीज का खोज कौन किए हैं, तो कोलंबस या क्रिस्टोफर कोलंबस जो कहिए। अमेरिका का खोज कौन किए, तो ये भी जो है कौन किए थे? क्रिस्टोफर कोलंबस ही किए थे। लेकिन खोज किस देश पर निकले थे? भारत के खोज पर निकले थे और भूलवश अमेरिका का खोज हो गया। ये भी नई दुनिया मतलब जो है एक तरह था जो अन्य दुनिया से कट गया था अमेरिका, कोई इसको इसके पहले जो है जानता ही नहीं था अमेरिका के बारे में रत्ती भर भी। तो कोलंबस के अभियानों के द्वारा अमेरिका की जानकारी पूरे यूरोप वासियों को, वर्ल्ड के लोगों को पता चला। अगला आता है कि कोलंबस ने अमेरिका की खोज कब की? तो चौदह सौ बानवे में जो है कोलंबस ने अमेरिका की खोज कर दिए। अमेरिका का विस्तार पूर्वक खोज कौन किए थे? तो ये अमेरिगो वेस्पुची थे। अमेरिगो वेस्पुची ने अमेरिका का संपूर्ण रूप से खोज किया, जिसके वजह से ज़्यादा योगदान होने के कारण जो है अमेरिका का नाम जो है अमेरिगो वेस्पुची के नाम पर कर दिया गया। आगे हम लोग जानते हैं, अगला आता है किसके नाम पर अमेरिका का नाम रखा गया है, तो यह जो है अमेरिगो वेस्पुची के नाम पर अमेरिका का नाम रखा गया। किसने अमेरिका को भारतीय उपमहाद्वीप का हिस्सा समझा? तो ये जो है कोलंबस थे, जिन्होंने अमेरिका को ही बहुत दिनों तक भारत जो है समझवाया। कोलंबस ने अमेरिका के निवासियों को क्या कहा? तो इन्होंने वहाँ के निवासियों को जो दिखने में लाल लाल लग रहे थे उसको जो है रेड इंडियन बोले। क्या बोले? अमेरिका के लोगों को कोलंबस ने रेड इंडियन का नाम दिया। अमेरिगो वेस्पुची किस देश के नाविक थे? ये जो थे स्पेन के थे। कहाँ के थे? स्पेन के थे। आगे देखते हैं हम लोग चीन की खोज किसने की? तो चीन की खोज जो है कई लोगों ने मिलकर किया है, लेकिन विशेष नाम जो है मार्को पोलो का आता है, जिन्होंने वहाँ पे सत्रह बरस जो है रहकर विभिन्न जगहों पर घूमे और संपूर्ण खोज उसके बारे में पता किए। तो मार्को पोलो जो है चीन के खोज करते हैं। मार्को पोलो कहाँ के रहते हैं? ये भी पुर्तगाल के ही हैं। तो चीन की खोज जो है किसने किया? Marco Polo. किसने जहाज से पूरी दुनिया का चक्कर लगाया, ये जो थे मैगलेन थे। कौन थे? मैगलेन, जिन्होंने पंद्रह सौ उन्नीस में पूरी दुनिया का चक्कर जहाज से लगाया। ऑस्ट्रेलिया की ऑस्ट्रेलिया की खोज किसने की है? ऑस्ट्रेलिया की खोज है कैप्टन कुक किए। कौन किए? कैप्टन कुक जो है ऑस्ट्रेलिया की खोज किए। आगे हम लोग जानते हैं, अगला क्वेश्चन है अड़तीस नंबर, ध्यान दीजिएगा, न्यूजीलैंड के द्वीपों का पता किसने लगाया? न्यूजीलैंड के द्वीपों का पता भी कैप्टन कुक ने ही लगाया, एकदम होश में याद रखेंगे। अगला आता है न्यू फाउंडलैंड के द्वीपों का पता किसने लगाया? तो इसका पता जो है सर जॉन तथा सेबास्टियन कैबोट ने न्यू फाउंडलैंड के द्वीपों का पता लगाया। जिसने भी रिस्क लिया उसका नाम आज चल रहा है। इन्होंने खतरों से खेलकर इन जगहों का, इन द्वीपों का पता लगाया है। अगला आता है हेनरी द नेविगेटर कौन थे? हेनरी द नेविगेटर जो है पुर्तगाल के राजकुमार थे, पुर्तगाल के राजकुमार थे उस समय के तत्कालीन। आप जो है पूरे वीडियो को संपूर्ण देखिए, आपको जो इतनी जानकारी हो जाएगी कि आपके दिमाग में शायद ही ये बात सब सुनने को मिला होगा। इसमें यदि आप देख लेते हैं तो आपका संपूर्ण जो है Objective उसका क्लियर हो जाता है और पूरा जानकारी, एक भी प्रश्न इधर उधर से अब छूटने वाले नहीं है। ठीक है, तो आगे देखिए ईसाबेला कौन थी? ईसाबेला जो थी स्पेन की महारानी थी, स्पेन की महारानी थी। ये लोग जो काफ़ी एक्टिव थे भौगोलिक खोज को लेकर, जिन्होंने भौगोलिक खोज करने वाले को काफ़ी सपोर्ट और समर्थन किया। अगला आता है कि अमेरिकी, अमेरिकी महाद्वीप को यूरोपियों द्वारा क्या कहा गया? तो देखिएगा इसको जो है यूरोप के लोगों ने अमेरिका को नई दुनिया बोला। क्या बोला? नई दुनिया, यानी न्यू वर्ल्ड, न्यू वर्ल्ड इन्होंने बोला। समुद्री मार्ग से भारत की खोज किसने की? समुद्री मार्ग से भारत की खोज वास्को डी गामा ने किया। वास्को डी गामा जो है वहाँ कुस्तुनतुनिया का रास्ता जो बंद होने की वजह से, परेशानी होने की वजह से पुर्तगालियों ने भारत के लिए एक नया रास्ता की खोज किया, जो वह जरिया बना समुद्र। समुद्री मार्ग से इन वास्को डी गामा ने भारत की खोज कर दी। चूँकि वास्को डी गामा से पहले कईयों ने इस मिशन पर निकला, जैसे बार्थोलोम्यू डियाज पुर्तगाल से ही निकले पहले पहल, लेकिन उन्होंने उत्तम आशा अंतरिक्ष से रिटर्न हो गए। उस उनका जो हिम्मत उसके आगे काम नहीं किया, वहीं से रिटर्न हो गए और सारी बातें अपने डायरी में नोट कर दिए, जिसको वास्को डी गामा ने आधार बनाया और आगे बढ़ गया, जिसको सफलता भी मिला। और कोलंबस भी निकला जो राह भटक गया और अमेरिका के खोज दिया। अगला आता है मार्को पोलो कहाँ का यात्री था? ये जो है पुर्तगाल का ही आदमी था मार्को पोलो, जिसने चीन का खोज किया और चीन में बहुत दिनों तक समय बिताया, लगभग सत्रह बरस वहाँ पे रहे थे। अगला आता है कि मार्को पोलो ने विजयनगर साम्राज्य के समृद्धि की तुलना चीन के किस शासक से की है? तो वो शासक था चीन का उस समय का कुबलय खां। कौन था? कुबलय खां। कुबलय खां से तुलना किए हैं। अगला आता है वास्को डी गामा ने समुद्री मार्ग से भारत की खोज कब की? समुद्री मार्ग से, तो यहाँ ध्यान देंगे चौदह सौ अंठानवे में, चूँकि भारत भुलाया नहीं था, यूरोप के बहुत सारे लोग जो है भारत आकर व्यापार किया करते थे। एशिया और यूरोप में व्यापार कंटिन्यू था, लेकिन एक नए रास्ते जो हम आपको पहले ही बताए हैं, कुस्तुनतुनिया जो था ना, वो जो है बैजंतिया साम्राज्य उसको अपने कब्जे में कर लिया और तरह तरह के टैक्स लगा दिया, डिस्टर्ब कई तरह के करने लगा, जिसके वजह से बिना मतलब परेशानी से बचने के लिए और समस्याओं से जो है बचने के लिए इन्होंने समुद्री मार्ग एक नया खोजा भारत के लिए, और सफलता किनको मिला? वास्को डिगामा को। वास्को डिगामा कब आ गए? चौदह सौ अंठानवे में। वास्को डिगामा किस देश का यात्री था? ये जो थे पुर्तगाल के ही आदमी थे, और इनको जो इस कार्य में रिटर्ने में पहली बार जब आए और भारत से जब लौटे, इस कार्य में उनको लगभग लगभग ढाई साल का वक्त लग गया था, ये भी ध्यान रखेंगे। अगला आता है कि भारत पहुंचने पर वास्को डिगामा का स्वागत किसने किया? तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, कालीकट का स्थानीय शासक जो थे उनका नाम था जमोरिन। जमोरिन एक हिंदू शासक था जिसने वास्को डिगामा का वेलकम किया। अगला आता है कि भारत पहुंचने में वास्को डिगामा की मदद किसने की? तो मदद जो है एक भारतीय व्यापारी ही किया जिसका नाम था अब्दुल मजीद। अब्दुल मजीद जो है गुजरात मूल के गुजराती थे अब्दुल मजीद, ध्यान रखिएगा गुजराती, जिसने वास्को डिगामा को लोकेशन बताया, रास्ता बताया, आइडिया दिया कि आप इस ऐसे वैसे करके आप भारत में एंट्री कर सकते हैं। अगला आता है वास्को डिगामा की मुलाकात अब्दुल मजीद से कहाँ हुई थी आखिर? तो ये जो हुआ था उनको दक्षिण अफ्रीका में मुलाकात हो गया था जब ये उत्तर महासांतरीप पर कुछ दिन ठहरे थे तब। अगला आता है वास्को डिगामा सबसे पहले भारत के किस प्रांत में अर्थात किस राज्य में पहुंचे? तो ये था केरल। केरल में पहली बार वहाँ पे पहुंचे, अरब सागर के केरल में। अगला आता है कि वास्को डिगामा उत्तर महासांतरीप होते हुए भारत के किस तट पर पहुंचे? तो ये जो है मालाबार तट, जहाँ पे केरल के कालीकट भी बोलते हैं, के मालाबार तट था और जगह कौन था? कालीकट, वहाँ पे ये पहुँचते हैं। कौन? वास्को डिगामा। अगला आता है भारत आने वाला प्रथम यूरोपियन देश कौन था? तो भारत आने वाला प्रथम यूरोपियन देश पुर्तगाल ही था। सबसे पहले कोई यूरोप का देश अगर भारत में पैर रखा तो वो कौन था? पुर्तगाल था। और सबसे अंत में अगर कोई देश गए किया भारत छोड़कर तो वो सिर्फ पुर्तगाल ही था जो सबसे लास्ट में गया। सबसे फर्स्ट आया, सबसे लास्ट गया, जो अंत अंत तक गोवा पर कब्जा बनाए रखा, जिसको सैनिक कार्रवाई के द्वारा पुर्तगाल को मारा गया और गोवा गोवा को आज़ाद कराया गया। ठीक है ना, तो ध्यान रखिए सबसे पहले आने वाला भारत में जो पुर्तगाल यूरोपियन थे वो पुर्तगाली ही थे, और सबसे अंत में जाने वाले भी कौन थे? पुर्तगाली ही थे। अगला आता है भारत आने वाला प्रथम पुर्तगाली व्यक्ति को अगर पूछते तो कौन था? तो वास्को डिगामा, जिन्होंने पैर रखा यहाँ पे भारत में, तो पुर्तगाली हो गए। अगला आता है नीदरलैंड के मूल निवासी को क्या कहते हैं? नीदरलैंड के मूल निवासी को डच बुलाया जाता है। कहीं भी डच पढ़िएगा तो समझ लीजिएगा ये नीदरलैंड से कनेक्ट है, नीदरलैंड के ये लोग हैं।
अगला आता है पुर्तगाल और स्पेन किस महासागर के पास अवस्थित है? तो ये जो है अटलांटिक महासागर, अटलांटिक महासागर के पास ये दोनों देश बसते हैं। कौन कौन? पुर्तगाल और स्पेन। अगला आता है क्रिस्टोफर कोलंबस की मृत्यु कब हो गई थी? तो 1506 ईस्वी में, 1506 ईस्वी में क्रिस्टोफर कोलंबस की मृत्यु हो गई थी। लिस्बन किस लिए प्रसिद्ध था? लिस्बन जो है दास प्रथा के लिए प्रसिद्ध था, अर्थात मानव तस्करी, यहाँ पे जो है दासों का खरीद बिक्री हुआ करता था। लिस्बन जो है वर्तमान में पुर्तगाल देश की राजधानी है। पुर्तगाल की राजधानी कहाँ है? लिस्बन, याद रखिएगा। पुर्तगाल की राजधानी जो है कहाँ है? लिस्बन एक बहुत बड़ा शहर है जहाँ पे प्राचीन समय में मनुष्यों का, दासों का खरीद बिक्री हुआ <coughs> करता था। अगला क्वेश्चन आ गया, पुनर्जागरण का आरंभ सबसे पहले कहाँ हुआ था? तो वो होता है इटली में। कहाँ? इटली में पुनर्जागरण का आरंभ होता है। पुनर्जागरण का मतलब होता है फिर से जागना, यानी मन में नए विचारों का जन्म आना। पुनर्जागरण का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो फिर से जागना अर्थात नई जागृति का उत्पन्न होना। अगला क्वेश्चन है वास्को डी गामा भारत कितनी बार आया था? तो वास्को डी गामा जो है भारत तीन बार आया। कई बार आया? तीन बार। एक बार चौदह सौ अंठानवे में आया था और एक बार पुनः आया था बीच में, तीस, और तीसरा बार जो है पंद्रह चौबीस में आया था, जिस समय इनका मृत्यु यहीं पे हो गया और इनका समाधि स्थल यहीं पे बनाया गया। तो वास्को डी गामा की समाधि जो है कहाँ है? तो ये केरल के कोचिन में है। केरल के कोचिन में याद रखिएगा वास्को डी गामा भी भारत में ही मर गया था। वास्को डी गामा की मृत्यु जो है कब हो गई थी, यह कहाँ हो गई थी? तो भारत में हो गई थी। कब? दिसंबर 1524 में वास्को डी गामा की मृत्यु हो गई थी और उनका जो है समाधि कोचिन में बनाया गया। लेकिन चौदह बरस के बाद वास्को डी गामा के समाधि को यानी पार्थिव शरीर को उनके देश में ले जाया गया, जहाँ पे राजकीय सम्मान के साथ वहाँ पे पुनः इनको अपने देश में दफना दिया गया। अगला आता है प्रशांत महासागर के khoj kaun kiye थे? तो ये जो बालबोआ थे। कौन थे? बालबोआ थे, जो स्पेन के नागरिक थे। प्रशांत महासागर खोज कौन किए? बालबोआ। मैक्सिको की खोज कौन किसने किया? तो कोर्टेज, याद रखिए कोर्टेज पंद्रह सौ उन्नीस में, पंद्रह सौ उन्नीस में कोर्टेज ने मैक्सिको की खोज की। अगला आता है कनाडा की खोज कौन किए? तो ये जैकबे कार्टियर, जैकबे कार्टियर ने कनाडा की खोज किए। ये थे फ्रांस के। कहाँ के थे? फ्रांस के थे। अगला क्वेश्चन हम लोग जानते हैं, विश्व का चक्कर किस यात्री ने सर्वप्रथम लगाया? तो विश्व का चक्कर जो है मैगलेन ने जहाज की मदद से लगाया। विश्व का चक्कर लगाने वाला यात्री कौन था? मैगलेन। अगला क्वेश्चन आता है ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी में ईसाई एवं मुसलमानों के बीच धर्म युद्ध क्यों हुआ? तो यह जो है यरूशलेम पर आधिपत्य अर्थात कब्जे को लेकर हुआ था, जो आज भी जारी है, चल रहा है।
क्वेश्चन है, मसालों का बाग भारत के किस राज्य को कहते हैं? तो ये जो है केरल को बुलाया जाता है। केरल को जो है गार्डन ऑफ स्पाइस बोला जाता है, मसालों का बाग। लेकिन मसालों का रानी पूछेगा तो आप इलायची कहिएगा। अगला क्वेश्चन आता है, भारत में तंबाकू जो है कैसे आया, किस देश से इस देश में आया? तो भारत में तंबाकू आगमन जो है पुर्तगाल से हुआ है। पुर्तगाली लोग आए तो तंबाकू भी लाए, यहाँ के लोग भी उपजाना खाना शुरू कर दिए। अगला आता है, वास्को डी गामा भारत से ले गए वस्तुओं को यानी यूरोप के बाज़ारों में बेचकर कितना मुनाफा कमाया गया? तो वो साठ गुना मुनाफा कमाया। कितना? साठ गुना। इतिहास का पिता किन्हें कहते हैं? तो हेरोडोटस को, ये भी याद रखेंगे, हेरोडोटस। अगला क्वेश्चन आता है, भारत में आलू का आगमन किस देश से हुआ? तो भारत में आलू का आगमन जो है पुर्तगाल से ही हुआ है। अगला आता है, वास्को डी गामा भारत दूसरी बार कब आया था? तो दूसरी जो है पंद्रह सौ दो में आया था। पहली बार चौदह सौ अंठानवे में आया, दूसरी बार पंद्रह सौ दो में आया, तीसरी बार पंद्रह सौ चौबीस में आया। वायसराय बनकर आया था, जिसके कुछ दिनों बाद ही उनका यहीं पे देहांत हो गया, उनको दफनाया गया कोचिन में। लेकिन चौदह वर्ष के बाद उनके पार्थिव शरीर को उनके ही देश में ले जाया गया, जहाँ पे पुनः उनके देश में उसको समाधि उनके बना दिया गया। तो याद रखिएगा, दूसरी बार पंद्रह सौ दो में आए थे। अगला आता है, पुर्तगालियों ने पहली फैक्ट्री अपनी कहाँ स्थापित की? ये जो है कोचिन में, केरल के कोचिन में अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित कर दिए थे। भारत में, यहाँ देखेंगे, भारत में अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई? तो ये सोलह सौ ईस्वी में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री अर्थात पहली कंपनी भारत में स्थापित कर दिए थे व्यापार के सिलसिले में। अगला आता है, वास्को डी गामा का पार्थिव शरीर कितने वर्षों बाद भारत से पुर्तगाल ले जाया गया? तो चौदह बरस के बाद, चौदह बरस के बाद जो है यानी उनके जो है कंगाल उंगाल जो बच गए थे उसको जो है पूरे मिट्टी के साथ लाद कर ले जाया गया वहाँ पे उस उनके देश में। अगला क्वेश्चन आता है, पुर्तगाल के राजा इमैनुएल ने वास्को डी गामा को पहली बार भारत से लौटने पर कौन सी उपाधि दी थी? तो जो थे डॉन की उपाधि दिए थे। कौन चीज़ के? डॉन की उपाधि दिए थे। ये आपके हुए अस्सी प्रश्न Chapter 1 से पूरा घनघोर हमने आपको पढ़ाया है, जिसका आपको जो है पीडीएफ मिल जाएगा। यदि आप संपर्क करते हैं तो आपको पीडीएफ भेज दिया जाएगा। तो आज यह है पूरा आप हमने आपको पढ़ाया। इसका जो है सब्जेक्टिव जो है हमने नेक्स्ट वीडियो में हम आपको सब्जेक्टिव भी पढ़ा देंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद। मिलते हैं अगले।